हेलो फ्रेंड्स, गर्भ निरोधक गोलियों के बारे में हम पूरी जानकारी अगर आपको देना चाहते हैं या आप लेना चाहते हैं तो इस सीरीज़ को, गर्भ निरोधक गोलियां की सीरीज़ को आपको पूरी तरीके से देखना है। और आज हम देख रहे हैं इसका सेकंड पार्ट कि गर्भ निरोधक गोलियां कैसे काम करती हैं। तो सबसे पहले गर्भ निरोधक गोलियों में एक कांस्टेंट कॉन्सेंट्रेशन होता है ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टेरोन का, राइट। और ये कांस्टेंट कॉन्सेंट्रेशन होने की वजह से ईस्ट्रोजन और प्रोजेस्टिन का जो नॉर्मली हमारे बॉडी में, महिला के बॉडी में रिप्रोडक्टिव फंक्शन, मतलब कि जो प्रजनन के फंक्शन होते हैं वो नहीं होते हैं। ईस्ट्रोजन का कॉन्सेंट्रेशन एक ही समान होने की वजह से कौन कौन से प्रोसेस रुक जाएंगे? ओव्यूलेशन नहीं होगा, यानी कि डिंबोत्सर्जन, यानी कि अंडाशय से अंडा बाहर नहीं आएगा, एग बाहर नहीं आएगा, राइट। अगर एग बाहर नहीं आएगा तो अगर आप इंटरकोर्स भी परफॉर्म करते हो, संबंध भी रखते हो पीरियड के किसी मासिक चक्र के कोई भी दिन, तो प्रॉब्लम नहीं है, राइट। अगर आप कॉन्डोम का इस्तेमाल भी नहीं करते हो या कोई भी और चीज़ें इस्तेमाल नहीं करते हो तो भी आपको दिन नहीं रहेगा, क्योंकि ओव्यूलेशन जनरली ये रोक देता है। सेकेंड इंपॉर्टेंट चीज़ है गर्भाशय की जो इनर लाइनिंग होती है, जो गर्भाशय की झिल्ली होती है, यूट्रस लाइनिंग या एंडोमेट्रियम जिसे हम कहते हैं, ये नॉर्मली जब भी ये ईस्ट्रोजन प्रोजेस्टेरोन हमारे मासिक चक्र में उतार चढ़ाव में होते हैं तो ये यूट्रस की इनर लाइनिंग तैयार होती है भ्रूण को अटैच करने के लिए। बट ये कांस्टेंट, ये दवाई का कॉन्सेंट्रेशन होने की वजह से ये प्रोसेस भी नहीं होगी, रुक जाएगी, ब्लड सप्लाई नहीं बढ़ेगा यूट्रस का, कांस्टेंट ब्लड सप्लाई रहेगा, ये सब चीज़ें रुक जाएगी। थर्ड इंपॉर्टेंट चीज़, नॉर्मली अब हमें गर्भधारणा करने के लिए, रहने के लिए हमारे बॉडी में नेचर का मैकेनिज्म है, राइट। ओव्यूलेशन होना चाहिए, then गर्भाशय की लाइनिंग तैयार होना चाहिए। उसके पहले सर्वाइकल जो म्यूकस होता है, मतलब जो गर्भाशय की ग्रीवा होती है, उसके आजू बाजू में जो तरल पदार्थ तैयार होता है वो नॉर्मली थिक होता है। बट जब ओव्यूलेशन होता है नॉर्मली महिला के शरीर में तो बीज बीजाशय में से बाहर आता है, और ये बीज बीजाशय में से बाहर आने के बाद अगर आपके तब संबंध रहते हैं तो शुक्राणु जो आपके रिप्रोडक्टिव सिस्टम में आ चुका है, वजाइना में आ चुका है, वो अभी गर्भाशय में अंदर एंटर करना चाहिए दिन रहने के लिए। तो नॉर्मली हमारे बॉडी का नेचुरल मैकेनिज्म ये होता है कि जो सर्वाइकल म्यूकस है वो थिन हो जाता है, बट ये गोलियां लेने की वजह से वो थिक रहता है, और इस वजह से अगर इंटरकोर्स आप तब परफॉर्म भी कर लेते हो और इन केस ओव्यूलेशन हो जाता है तो शुक्राणु अंदर नहीं घुस पाए। अगर घुस भी गया, अंदर चले भी गए और शुक्राणु और बीज का अगर मिलन हो भी गया तो यूट्रस की लाइनिंग पर वो नहीं चिपकेंगे, गर्भाशय को वो नहीं चिपक पाएंगे, क्योंकि यूट्रस फेवरेबल ही नहीं है उसे अंदर इन्वेड करने के लिए, उसे अंदर लेने के लिए। और इस तरीके से गर्भ निरोधक गोलियां काम करती है दिन यानी कि गर्भधारणा नहीं रखने के लिए। ये वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है तो इसे लाइक, शेयर और चैनल को विद बेल बटन सब्सक्राइब करना न भूलें।